Good afternoon all of you, कैसे हैं आप सब। आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं 2015 के jac board physics objective question. इससे पहले हम लोगों ने सॉल्व किया था तो 2014 के objectivequestion को फिजिक्स का। अगर वो आप वीडियो नहीं देखे हैं तो जाके देख लें, लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है देखिए, आपको आ, पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था 2015 के फिजिक्स में, वो था कि which of the following which of the following has unit volt per metre. आपको पूछा गया कि जो चार ऑप्शन है इनमें से किसका यूनिट जो है वो वोल्ट पर मीटर है, वोल्ट पर मीटर किसका यूनिट है। ठीक है, तो आपको ये सवाल जानने के लिए एक काम करिए, आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है। वो क्या है वो आप यहाँ पे देखिए, क्या है relation between E and V, relation between E and V where, जहाँ पे हम ई को क्या बोलेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, और वी को हम क्या बोलेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। अब इन लोगों में जो रिलेशन होता है, आप जान रहे हैं ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का रिलेशन <coughs> वो जो होते हैं वो होते हैं E equals to minus D V by D X, E equals to minus D V by D X, जहाँ पे वी क्या है पोटेंशियल, एक्स क्या है लेंथ है, एक्स क्या है हम लोग का, तो एक्स हम लोग का लेंथ है, लेंथ लेंथ है ना। हम ये चीज़ को D V by D X, इस चीज़ को हम पोटेंशियल ग्रेडियंट के नाम से भी जानते हैं, पोटेंशियल ग्रेडियंट, पोटेंशियल ग्रेडियंट के नाम से भी जानते हैं। पोटेंशियल ग्रेडियंट का मतलब होता है change in potential with respect to change in length, मतलब जब लेंथ चेंज होगा तो उसके रिस्पेक्ट में पोटेंशियल कितना चेंज होगा, हम उसको बोलते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। ठीक है, और उसका रिलेशन जो होता है ई के साथ वो होता है E equals to minus D V by D X. अब <clears throat> इसमें आपको पूछा है कि आ, किसका यूनिट पूछा है, volt per metre, volt per metre. तो आप जाने गए होंगे। अब यहाँ पे देखिए ये तो पोटेंशियल है, पोटेंशियल का यूनिट क्या होता है तो वोल्ट, ये होता है वोल्ट, और ये लेंथ है तो लेंथ का क्या होगा मीटर, मीटर होगा ये। अब ये मीटर नीचे है, ऊपर चल जाएगा तो क्या आने वाला है आपका, तो वो आने वाला है वोल्ट पर मीटर। तो वोल्ट पर मीटर किसका है, तो ये ई, ई यानी क्या है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी ऑप्शन नंबर सी। <coughs> माफ़ करिएगा। अब देखिए नेक्स्ट सवाल क्या पूछा गया कि electric field E and electric potential V are related as. अब रिलेशन ही पूछ दिया तो तो पहले ही आपको बता दिए कि ई एंड we में रिलेशन क्या होता है, तो ई एंड we में रिलेशन होता है minus D V by D X, जहाँ पे एक्स क्या आपका लेंथ है, एक्स क्या यहाँ पे लेंथ है। इसका ऑप्शन देखते हैं अब कहाँ पे है ऐसा, यहाँ पे दिया गया E equals to minus D R. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे हम लेंथ को एक्स लिए हैं, आपके ऑप्शन में आर दिया गया है, ठीक है आर, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है, एक्स और आर एक ही चीज़ है, लेंथ। अब यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं तो ये यहाँ पे दिया हुआ है D R by D V, ये तो नहीं है। फॉर्मूला क्या होता है E equals to minus D V by D X, है ना। ये देखते हैं, ये है आपका E equals to minus D V by D R, R के जगह पे हम क्या रख सकते हैं अपना एक्स रख सकते हैं, मतलब यही वाला ऑप्शन सही होगा आपका relation E equals to minus D V by D R. अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं।
क्या बोल रहा है नेक्स्ट सवाल पे कि इफ द डिस्टेंस, या पे डी डी होगा, थोड़ी मिस्टेक हुआ है, if the distance between two plates of a parallel plate capacitor is doubled its capacity क्या होगा। तो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के ऊपर आपको 2014 में भी सवाल देखने को मिले थे। क्या होते हैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, तो इस टाइप के उसके कंस्ट्रक्शन देखने को मिलता है, जहाँ पे ये होता है प्लेट वन, ये होता है प्लेट टू, एक पे प्लस क्यू चार्ज तो एक पे माइनस क्यू चार्ज, है ना, एक पे पॉजिटिव चार्ज होगा तो एक पे नेगेटिव चार्ज, और इन दोनों के बीच में, दो प्लेट के बीच में क्या होता है, डाइलेक्ट्रिक, जिसका काम होता है चार्ज को स्टोर करके रखना, जिससे कैपेसिटी उसका इंक्रीज होता है। ये सवाल आपको 2014 में पूछा गया था। अब पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस का, कैपेसिटर का जो कैपेसिटेंस होता है उसका फॉर्मूला होता है सी, सी यानी capacitance equals to A epsilon naught by D, A epsilon naught by D होता है। तो हमको क्या बोला गया है, डी यानी डिस्टेंस, क्या बोला गया कि दो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच का डिस्टेंस को डबल करना। आप नीचे देखिए, अब ध्यान से देखिए कि डी जो है वो नीचे है, नीचे यानी इसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। अगर हम डी को डबल करेंगे इसका मतलब जो है कैपेसिटेंस उसका डिक्रीज करेगा, ये जितना ज़्यादा बढ़ेगा वो उतना ज़्यादा डिक्रीज करेगा। तो कितना डबल, कितना इंक्रीज करने बोला तो डबल करने बोला तो कैपेसिटेंस भी टू टाइम्स डिक्रीज कर जाएंगे, दो गुना घट जाएगा, ये डबल हो जाएगा, दो गुना बढ़ेगा तो ये दो गुना घटेगा, क्योंकि यहाँ पे ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, डी आपका नीचे है, अगर ऊपर होता तो बढ़ता। ठीक है, यहाँ पे अगर बोलेगा कि एरिया अगर डबल हो जाए, ये ए मतलब एरिया ना, एरिया अगर डबल हो जाए तो एरिया डबल होगा तो कैपेसिटेंस भी डबल होगा। यहाँ पे डिस्टेंस डबल होगा तो कैपेसिटेंस क्या होगा, दो गुना घटेगा, मतलब इसका जो आंसर होगा वो डिक्रीजेज टू टाइम्स होंगे। इसका आंसर क्या होगा, डिक्रीजेज टू टाइम्स, दो गुना घट जाएगा अगर हम पैरेलल प्लेट कैपेसिटर्स के डिस्टेंस, प्लेट के डिस्टेंस को डबल कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए एक सवाल हम आपको पहले ऑप्शन में बताना भूल गए <coughs> कि ई का यूनिट, यहाँ पे क्या बोला गया कि वोल्ट पर मीटर किसका यूनिट है, तो वो ई हुआ। तो ई का यूनिट क्या है, वोल्ट पर मीटर। ई का यूनिट यानी ई मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, उसका यूनिट हो गया आपका वोल्ट पर मीटर। बहुत कोई के माइंड में ये रहेगा कि ई का हम एक यूनिट लेते हैं newton per coulomb, newton per coulomb. तो आपको बता दें न्यूटन पर कूलम ई का एसआई यूनिट है, एसआई यूनिट। अगर आपसे पूछता कि ई का एसआई यूनिट क्या है तो वो होता है newton per coulomb, volt per metre इसका यूनिट है। हम लोग ई का एक फॉर्मूला जानते हैं एफ बाई क्यू, मतलब फोर्स पर यूनिट चार्ज। तो एफ का होता है न्यूटन, चार्ज का होगा कूलम, तो इसका जो फॉर्मूला निकल कर आएगा वो होगा न्यूटन पर कूलम। तो ई का एसआई यूनिट होता है न्यूटन पर कूलम, और सिंपल में हम एक यूनिट बोलते हैं वोल्ट पर मीटर। इसमें कन्फ्यूज नहीं होता होना है। हम जैसे लेंथ को बहुत सारे यूनिट से मापते हैं, कभी मीटर, कभी सेंटीमीटर, कभी मिलीमीटर, तो ये सब लेंथ की यूनिट है। अगर हम एसआई यूनिट देखें तो वो क्या है, मीटर है। उसी प्रकार से ई का इलेक्ट्रिक फील्ड का एक यूनिट है वोल्ट पर मीटर, वोल्ट पर मीटर उसका एक यूनिट है जो इस रिलेशन से हमको मिल रहा है। ई का एसआई यूनिट क्या होगा, तो वो होगा न्यूटन पर कूलम। याद रखोगे आप इसको भी। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री तक पहुँच चुके थे। अब फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, if the temperature of a conductor increases its conductivity. अब जाने रहे हैं ये सवाल हम आपको 2014 में जो किए थे उसमें एक बढ़िया सा नोट दिए थे, हम बोले थे कि नोट से ज़बरदस्त क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं आपके jac board में। तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है कि अगर आप वो वीडियो देखें तो आप जरूर देखो जानोगे, अगर नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिए। If the temperature of a conductor increases, अगर टेम्परेचर हम तापमान कंडक्टर का बढ़ा देंगे तो उसका कंडक्टिविटी क्या होगा, तो उसका कंडक्टिविटी क्या होता है, तो उसका कंडक्टिविटी डिक्रीज करता है। जबकि अगर इससे इस 2014 में क्या पूछा था कि उसका रेजिस्टेंस क्या होगा, तो रेजिस्टेंस इंक्रीज करता है, जबकि कंडक्टर का कंडक्टिविटी क्या होता है, डिक्रीज करता है, ठीक है, टेम्परेचर के बढ़ने के साथ। नेक्स्ट सवाल देखिए, if the if the length of a potentiometer wire is increased the balance point will be obtained at. अगर हम पोटेंशियोमीटर वायर के लेंथ को इंक्रीज करेंगे तो उसका बैलेंस पॉइंट कहाँ पे प्राप्त होगा, तो इसका जो आंसर होता है वो लार्ज लेंथ, मतलब ज़्यादा लेंथ में प्राप्त होगा। पहले जिस लेंथ में प्राप्ति हो रहा था उसके अपेक्षा अब वो लंबे लेंथ में वो पॉइंट आपको प्राप्त होगा। कौन सा पॉइंट, बैलेंस पॉइंट पोटेंशियोमीटर। यहाँ पे आपसे ये भी पूछ सकता था, आप जान लीजिए कि अगर लेंथ हम लोग का लार्ज में प्राप्त होगा, मतलब बैलेंस पॉइंट अगर लार्ज लेंथ में प्राप्त होगा, मतलब लेंथ हमारा बढ़ गया। अब सोचिए अगर आप लेंथ बढ़ गया तो आप इस रिलेशन को देखिए, हम इसको क्या बोले कि D B by D X को हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल ग्रेडियंट ना। तो पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होगा, अब देखिए लेंथ तो नीचे है, लेंथ अगर बढ़ गया है इसका मतलब पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होगा, घट जाएगा, तो ये डिक्रीज होगा। तो ये सवाल आपको घुमा भी सकता है कि if the length of a potentiometer wire is increased the balance point will be found at, ये बोला गया। अगर ऐसा पूछता कि जब लेंथ हम बढ़ा देते हैं पोटेंशियोमीटर का तो उसका पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होगा, तो वो होगा आपका डिक्रीज, स्मॉलर लेंथ पे प्राप्त होगा, ठीक है, डिक्रीज, स्मॉलर लेंथ नहीं डिक्रीज करेगा, जबकि आपका यहाँ पे ऑप्शन सही कौन सा होगा, लार्ज लेंथ पे होगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं क्या बोलता है, if the number of turns in a moving coil galvanometer is increased its sensitivity, है ना, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर पे अगर नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ाते हैं, ध्यान दीजिए आप जो पढ़े मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर वो तो जान ही रहे हैं कि इसका आंसर क्या होने वाला है, फिर भी थोड़ा समझाने की कोशिश करते हैं कि नंबर ऑफ टर्न्स अगर बढ़ जाते हैं तो आप उस कॉइल पे क्या होता है ना, उस कॉइल पे टॉर्क बढ़ता है, टॉर्क, अब टॉर्क बढ़ेगा तो रीस्टोरिंग टॉर्क बढ़ेगा, रीस्टोरिंग टॉर्क बढ़ने पे क्या होने वाला है कि डिफ्लेक्शन, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन जिसको हम फाई बोलते हैं, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन ये भी इंक्रीज करेगा, और जितने ज़्यादा एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन इंक्रीज करेंगे करंट भी क्या होगा, इंक्रीज करेगा, क्योंकि हम लोग गैल्वेनोमीटर में ये एक रिलेशन प्राप्त करते हैं कि I is directly proportional phi, यहाँ पे फाई क्या होता है, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन, आई होता है करंट। यहाँ पे सेंसिटिविटी पूछा है, नहीं पूछा गया कि करंट सेंसिटिविटी या वोल्टेज सेंसिटिविटी। तो आपको <coughs> बता दें कि क्या होने वाला कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ने से फाई बढ़ेगा, फाई, और सेंसिटिविटी का जो फॉर्मूला होता है वो तो फाई यानी phi बाई आई, इसको हम बोलते हैं करंट सेंसिटिविटी, और एक होता है फाई बाई वी, इसको बोलते हैं वोल्टेज सेंसिटिविटी। तो यहाँ पे देखिए कि फाई जो है वो तो ऊपर है, ऊपर यानी, अ, ये होता है सेंसिटिविटी का, सेंसिटिविटी का, ये करंट सेंसिटिविटी और ये वोल्टेज सेंसिटिविटी। फाई अगर ऊपर है तो फाई बढ़े, बढ़ने पे सेंसिटिविटी बढ़ेगा, तो फाई तो बढ़ेगा कब, जब टर्न्स हम बढ़ा देंगे। टर्न्स बढ़ाने पे फाई क्यों बढ़ेगा, टर्न्स बढ़ाने पे टॉर्क बढ़ेगा, और टॉर्क बढ़ने पे रिस्टोरिंग टॉर्क बढ़ेगा, रिस्टोरिंग टॉर्क बढ़ने पे डिफ्लेक्शन गैल्वेनोमीटर का पॉइंटर क्या करेगा, ज़्यादा देगा। इसका मतलब इसका सेंसिटिविटी क्या होने वाला है, इंक्रीज होने वाला है। अब देखिए जो पड़े हुए हैं मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, उसको तो ये बात जो हम अभी बोले उसके माध्यम में पूरा पूरी फिट बैठ गया होगा। अब जो नहीं पढ़े हैं वो बस आंसर देखिए कि इसका आंसर, आंसर कौन सा होगा, इंक्रीज होगा। अब नेक्स्ट बात आते हैं, बोलता the phase difference between current and voltage in an AC circuit containing capacitance only. क्या बोलता है कि फेज डिफरेंस कितना होगा करंट एंड वोल्टेज पे जब हम एक कैपेसिटर को, कैपेसिटेंस को, सिर्फ और सिर्फ कैपेसिटेंस को किसके साथ जोड़ेंगे, एक एसी सोर्स के साथ। तो इसके लिए आप एक नोट देखिए, अभी आपको कैपेसिटेंस पूछा, कुछ अलग पूछ सकता है। देखिए हम आपको नोट्स उसके ऊपर देते रहेंगे। आप अगर 2014 को करते हुए यहाँ पे पहुँचे 2015 में, तो आपको बहुत सारे सवाल तो लिंक मिल जाएंगे, मतलब दो, एक, एक, दो, एक, एक दूसरे के साथ वो मैच करने लगेंगे। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिर्फ कैपेसिटेंस पूछा है, हम आपको कुछ नोट्स दे रहे हैं, वो भी आपसे पूछ सकता है, तो उसको भी आपको ध्यान देना। तो आप ये देखिए <clears throat> यहाँ पे हम लिए हैं एक रेजिस्टर, इसको जोड़े हैं एक एसी सोर्स के साथ, फिर लिए हैं एक इंडक्टर, इंडक्टर को जोड़े हैं एक एसी सोर्स के साथ, फिर लिए हैं एक कैपेसिटर और कैपेसिटर को जोड़ दिए हैं एक एसी सोर्स के साथ। ठीक है, हमको अभी इसके लिए पूछा कैपेसिटेंस के लिए, इसके लिए आपको बता दें इसके लिए जो फेज डिफरेंस होता है वो होता है पाई बाई टू। कितना होता है वो पाई बाई टू। इंडक्टर पे भी, इंडक्टेंस पे भी कितना होगा, पाई बाई टू ये होगा। अब रेजिस्टर पे जानने वाली बात है, रेजिस्टेंस पे जो फेज डिफरेंस होता है करंट एंड वोल्टेज का वो जीरो डिग्री होता है। मतलब हम क्या बोल रहे हैं, फेज डिफरेंस का मतलब मान लीजिए कि जब हम ऐसे सोर्स को एक रेजिस्टर के साथ जोड़े हैं आर, है ना, तब अगर करंट इस डायरेक्शन में चल रहा है तो वोल्टेज भी सेम डायरेक्शन में चलेगा, फेज डिफरेंस जीरो आएंगे। ठीक है, इंडक्टर में क्या होता है कि अगर वोल्टेज आपका इस डायरेक्शन में चल रहा है तो करंट लैग करेगा, कितना डिग्री से लैग करेगा, पाई बाई टू से, पाई बाई टू से लैग यानी नीचे की ओर, वो कम है ना, वोल्टेज से पाई बाई टू कम, अ, ये में चलेगा कौन, करंट। अब यहाँ पे देखते हैं ये आई, अब देखिए कैपेसिटेंस में क्या होता है, क-, अगर पोटेंशियल इधर चल रहा है तो करंट लीड करता है, करंट लीड उससे आगे चलता है, कितना डिग्री पे, पाई बाई टू पे। तो दोनों में phase difference pi by two, pi by two का ही है। डिफरेंस क्या है कि इंडक्टर पे करंट लैग कर जाता है, कम हो जाता है, और यहाँ पे कैपेसिटेंस में करंट लीड कर जाता है पोटेंशियल से कितना डिग्री पे, pi by two, pi by two पे, और रेजिस्टेंस पे तो जीरो रहता है। आप ये तीनों नोट्स याद रखोगे, हो सकता है अभी आपको ये पूछा है, ये भी पूछ ले, ये भी पूछ ले। तो अभी कैपेसिटेंस के लिए जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 90 डिग्री, पाई बाई टू यानी 90 डिग्री। अब नेक्स्ट सवाल देखिए क्या बोलता है, which of the following has smallest wavelength.
अब स्मॉलेस्ट वेवलेंथ पूछा आपको फिर से इस सब रेज का, तो हम आपको बता ही चुके हैं। हम लोग 2014 में हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम देखे हैं, तो जो पढ़े हैं वो वो तो जाने रहे हैं इसका आंसर होने वाला वो गामा रे। और सबसे ज़्यादा किसका होगा तो रेडियो का, सबसे ज़्यादा किसका होगा? रेडियो का। हम लोग का 2014 में कौन सा ऑप्शन में देखने को मिला था? माइक्रो वाला, लेकिन सबसे कम होता है गामा का, सबसे ज़्यादा होता है रेडियो का। अब नहीं देखे हैं 2014 वाला तो अब जाके देख लें। अब नेक्स्ट सवाल, in a white light spectrum produced by dispersion through a prism the ray that is deviated least is. जब हम एक प्रिज्म से श्वेत किरण को प्राप्त प्राप्त पासेस कराते हैं एक वाइट रे को, तो उसमें जो डिस्पर्जन होता है लाइट का, मतलब सात सेवन, आप ये नोट देखिए सेवन, जब हम एक प्रिज्म से, एक प्रिज्म से ये प्रिज्म बना हुआ वहाँ से एक वाइट रे को प्राप्त पास करवाएंगे तो वो सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट्स रे में डिस्पर्स्ड हो जाते हैं ना, वो बढ़ जाते हैं। जिसका नाम हम कुछ इस प्रकार से लेते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. तो आप ध्यान से अगर देखिए तो सबसे ज़्यादा डेविएट कौन किया, तो सबसे नीचे कौन है, तो वो है आपका वी यानी वायलेट। सबसे कम कम डेविएट कौन किया, तो आपका रेड। वही आपसे पूछा है कि लीस्ट डेविएट कौन करेगा, तो लीस्ट डेविएट करेगा आपका रेड, आंसर होगा आपका डी नंबर, ठीक है, लिस्ट यहाँ पर रेड कर जाता। अब नेक्स्ट सवाल देखिए, dioptre is a unit for, dioptre किसका यूनिट है, तो ये भी हम बता चुके हैं आपको। डायोप्टर जो होता है वो power of lens, power of lens का यूनिट होता है डायोप्टर, ठीक है। अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं इसका। <clears throat> नेक्स्ट सवाल क्या है वो देखिए आप कि a plane wave front is a part of. अगर आप जान रहे हैं तो प्लेन वेव फ्रंट के बारे में सवाल था हम लोग का। प्लेन वेव फ्रंट हमको कब प्राप्त होता है, जब कोई सोर्स इन्फिनिटी में रहे, इन्फिनिटी में। तो बोलता है प्लेन वेव फ्रंट किसका पार्ट हो सकता है, स्फेरिकल का, सिलेंड्रिकल का, दोनों का, कोई नहीं इसमें से। आप सोचिए कि कोई अगर स्फेरिकल वेव फ्रंट भी है वो भी अगर इन्फिनिटी से आएगा तो हमको प्लेन वेव फ्रंट ही प्राप्त होंगे, सिलेंड्रिकल से भी प्राप्त होंगे। हाँ, केस क्या है इसमें, कंडीशन क्या है कि स्फेरिकल और सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट कहाँ पे होने चाहिए, इन्फिनिटी पे, तब प्राप्त होंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन दोनों हो सकते हैं, option both A and B. अब नेक्स्ट सवाल देखिए आप, one electron volt is equivalent to, one electron volt इन चार ऑप्शन में से किसके बराबर होंगे, तो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो आप यहाँ पे देखिए वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोला है तो वन <clears throat> इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे वन का वन, अब खुद सोचिए इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, तो वो होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Volt को हम वोल्ट रहने देते हैं, वन को अगर हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वो इतने ही आएगा, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb volt, coulomb volt, coulomb volt <clears throat> समझ रहे हैं कूलम वोल्ट को हम क्या बोलते हैं, तो जूल बोलते हैं, जूल, जूल बोलते हैं। इसका मतलब वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतना जूल के बराबर होगा one point six into ten to the power minus nineteen joule. आप एक फॉर्मूला याद रखोगे, V equals to W by Q naught, जहाँ पे V potential है, W आपका वर्क है, Q आपका चार्ज है। यहाँ से हम W आराम से निकाल सकते हैं, W equals to होगा V into Q naught, ये इधर जाके इंटू होगा V into Q naught. अब W का सही मात्रा जाना है जूल होता है, अब V का क्या होता है वोल्ट, और इसका क्या होता है कूलम। तो कूलम वोल्ट मतलब क्या है जूल, वही हम बोल रहे हैं कूलम वोल्ट यानी जूल। आप ये फॉर्मूला भी याद रखोगे।
ठीक है, अब आते हैं <clears throat> तो ये कौन सा ऑप्शन देखते हैं अब ऑप्शन, तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा, तो जूल ये 1.6 point six into ten to power minus nineteen joule. अब नेक्स्ट इतना आसान सवाल देखिए आप, one A M U, A M U मतलब समझ रहे हैं one atomic mass unit. One A M U किसके बराबर होते हैं, तो one A M U, one atomic mass unit का मतलब होता है एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन, सॉरी सॉरी एक प्रोटॉन का मास, ठीक है, एक प्रोटॉन का मास। तो एक प्रोटॉन में कितने मास होते हैं, तो वो होता है आपका one point six six into ten to the power minus twenty, minus twenty, minus twenty four, minus twenty four gram, ये ग्राम में है, ठीक है। अब ये ग्राम में होता है एक वन एम यू को ग्राम में हम इतना लिखते हैं। ये कितना, किसका मास है, तो ये प्रोटॉन का मास है, मास ऑफ प्रोटॉन, याद रखिएगा आप, mass of proton, mass of proton होता है इसके बराबर, और उसी को हम वन एम यू के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो one point six six into ten to the power minus twenty four gram, और इसको अगर के जी में लिखेंगे तो वो होगा one point six six into ten to the power minus thirty one, thirty one बोल रहे हैं, twenty seven, twenty seven K G. तो ग्राम में इतना, के जी में इतना। तो अभी आपको ऑप्शन कौन सा दिया वो देखना पड़ेगा। तो ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है ग्राम में, तो ग्राम में तो ट्वेंटी फोर होना चाहिए, नहीं होगा ये। के जी, के जी में ट्वेंटी सेवन है, मतलब यही होना चाहिए आपका ऑप्शन, कौन सा होगा, बी नंबर। नेक्स्ट सवाल देखिए, the Boolean algebra for NAND gate. NAND gate इससे पहले भी आया था 2014 में, उसमें आपको नैंड गेट में आपको पूछा था यूनिवर्सल गेट होता है नैंड गेट, वो पूछा था आपको। अब नैंड गेट में आपको बुलियन अलजेब्रा पूछा है। तो सबसे पहले तो नैंड गेट जो नैंड होता है वो नैंड दो चीज़ से मिलकर बनते हैं, एक नॉट और एक एंड, नॉट और एक एंड। अब एंड का बुलियन अलजेब्रा क्या होता है, तो ए मल्टीपल बी, और नॉट के लिए हम क्या देते हैं बार, और ये बराबर होता है वाई। ये एक्सप्रेशन हो जाता है बुलियन का, y equals to A dot B, यानी ये हो गया आपका एंड वाला, और ये बार किसके लिए, तो नॉट के लिए। तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा, तो ऑप्शन देखने से पता चलेगा। उसका ऑप्शन जो है आपका वो है आपका C number, A dot B, ये एंड के लिए, बार यानी नॉट के लिए। फिर आपसे पूछा कंडक्टिविटी, क्या बोल रहा है, in a semiconductor electrical conductivity is due to. Semiconductor में कंडक्टिविटी किसके वजह से आते हैं, रिपीट हुआ है क्वेश्चन है ना, आपको मॉडल सेट में भी देखने को मिला है। तो ये किसके वजह से आते हैं, इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स। ये होल्स कैसे होते हैं, किस नेचर के, पॉजिटिव होल्स होते हैं। तो ये हो गया आपका ऑप्शन सी। अब देखिए आपको 2014 हो चुका है कंप्लीट। हम लोग नेक्स्ट लेके आएंगे वीडियो 2016 के ऊपर, तो देखते रहिए, जुड़े रहिए और मज़े से एग्जाम को दीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।